धमतरी में रफतार का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है धमतरी में फिर एक मामला सामने आया जहां बखारा में पैदल जा रहे एक व्यक्ति को अग्यात वाहन अपनी चपेट में ले लिया जिससे व्यक्ति की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई जबकि एक व्यक्ति गंभी गटना से गुसा है लोगों ने धमतरी बखारा मार्ग में चक्का जाम कर दिया और जम कर नावेबाजी की चक्का जाम की सूशना मिलते ही बखारा पुलिस मौके पर पहुची बताया जा रहा है कि बखारा निवासी वेदराम यादर तहलने के लिए निकला था जिसे किसी का जाम किया गया है वाखारा में जो लगातार हो रही है दुर्गटना आज फिर से हमारे बंदू की वे अकस्तूर मिलत्यू दुर्गटना घटी है और लगातार मांग कर रहे हैं हम लोग यहां बाइपास प्रेकार बेरीगेट लेकिन सासन प्रसासन के कान में अभी तक ज जितने युवा है वो सभी अहाद इकत्रित होकर रोड जाम किये हैं आसा करते हैं कि जितनी जल्दी हो सके ततकाल बाइपास ब्रेकर और बेरीगेट की व्यस्ता यहां हो जाए और जितना यह रोड में आवा जाई यह जो हो रही है उसको ततकाल रोकी जाए ताकि कि किसी आज बजे की लगभग मार्णिंग वाग को दिखले था कि एक अज्यात वहान है पीछे से दोनों को फोकर मार गिया जिससे चंदरहा साहब हायल हो गया और देजराम यादाव का मोके पर ही मिलिक तो गया है जिसको प्रियम के लिए अभी पुरूद हार्पितल वेजे हैं म है कर दो गजब एान्ट को गयां है जज़ तर देजरिए तर लिए